तो ये है पार्ट वन, पार्ट थर्ड है इसका। तो इसमें हम वायरिंग सीखेंगे, ठीक है। डबल टेप की वजह से आप फ्लाइट कंट्रोलर को चिपका सकते हैं, अच्छे तरीके से चिपकाना है ताकि वाइब्रेशन जो है वो आ, कम हो, ठीक है। ये प्लेट जो मैंने लगाया है ये इसी के साथ आता है वाइब्रेशन को हटाने के लिए। फ्रंट साइड मैंने वाइट की तरफ रखा है, वाइट जो दो आर्म्स है ऊपर की तरफ मैंने फ्रंट साइड रखा है, ठीक है। आप यहाँ से देख सकते हो जो राइट में है वो counter clockwise motor one, counter clockwise नीचे की तरफ मोटर टू है और ऊपर की तरफ लेफ्ट साइड में ये मोटर टू है, मोटर थ्री, मोटर फोर, ठीक है। दोनों मतलब अपोजिट साइड्स में क्लॉकवाइज काउंटर क्लॉकवाइज। हम रिसीवर को पुट करेंगे यहाँ पर, जो भी सिग्नल ट्रांसमीटर की तरफ से आएगा तो वो ये रिसीव करेगा, फिर फ्लाइट कंट्रोलर को वही वही करना है, ठीक है। डबल टेप की माध्यम से हम इसको चिपकाएंगे अच्छी तरीके से। इसमें एक वायर है, three pin wire, white white red and black. ध्यान रहे कि जो एफ एस आई सिक्स का जो रिसीवर मिलता है इसका ऊपर साइड सिग्नल है, बीच का पॉजिटिव, नीचे का नेगेटिव, ठीक है। तो ऊपर साइड हमें वाइट वाला रखना है, ये वाला ऊपर साइड यहाँ पे पीपीएम में हमें लगाना है वाइट वाला, रेड वाला और सिग्नल वाला। तो इसको हम चिपकाएंगे। फ्लाइट कंट्रोलर में जो नीचे साइड होता है वो सिग्नल होता है, बीच का पॉजिटिव, ऊपर का नेगेटिव। इसको हम अच्छी तरीके से चिपका के, आपको पीपीएम एनकोडर की ज़रूरत नहीं है क्योंकि फ्लाई स्काई ट्रांसमीटर में एक ऑप्शन है पीपीएम एनकोडर, वो आपको ऑन करना है। उसके बाद आपको पीपीएम एनकोडर की ज़रूरत नहीं लगेगी। यहाँ पे इसको हमने अच्छे से चिपकाया है। यहाँ पर जो दो वायर्स हैं इनको हम टेप की तर, टेप की आ, मदद से इसको चिपकाएंगे ताकि ये फिर जो प्रोपेलर्स हैं उनको ना लगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारा कुछ सेटअप हो गया है। अब हमें ये जो है इसमें वायरिंग करनी है, ठीक है। ये मोटर वन है, ये काउंटर क्लॉकवाइज, नीचे में मोटर टू है काउंटर क्लॉकवाइज, ये मोटर थ्री है क्लॉकवाइज, फोर क्लॉकवाइज, ठीक है। अपोजिट डायरेक्शन में चलाना है इन सारों को। तो ये जो रिसीवर से हमें मिलता है इसको हम आरसी में लगाएंगे, फ़्लाइट के फ़्लाइट pixhawk के आरसी में लगाएंगे। जो लेफ़्ट वाला है आरसी उस पोर्ट में हम लाएंगे, वाइट वाला नीचे रखेंगे, वाइट का सिग्नल है। पहले मैं दिखाऊंगा पीपीएम एनकोडर कहाँ से आपको ऑन करना है। यहाँ पे हम ओके पर सिस्टम में जाएंगे, सिस्टम में ओके करेंगे। उसके बाद R X setup, R X setup है नीचे, वहाँ पर जाएंगे। दूसरा है पीपीएम आउटपुट, इसको हम ऑन करेंगे, फिर हमें पीपीएम एनकोडर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमने इसको ऑन किया है। उसके बाद बैक जाएंगे, कैंसिल पर होल्ड करेंगे तो ये सेटिंग सेव हो जाएगी। बैक जाएंगे, जो वाइट वाली है वो सिग्नल है, ये रिसीवर की जो वायर है इसको हम आरसी में लगाएंगे। फ्लाइट कंट्रोल pixhawk में नीचे वाली जो है वो सिग्नल है, बीच वाली पॉजिटिव, ऊपर वाली नेगेटिव। वन टू थ्री फोर इसमें मोटर्स लगाने हैं। लेफ्ट के जो राइट साइड के one two three four five six उनको छोड़ना है। उसके बाद वन टू थ्री फोर में मोटर लगेगा, आरसी में लगेगा रिसीवर का पिन। ये हम आरसी में लगाएंगे। ध्यान रहे कि वाइट वाली नीचे रखना है। उसके बाद मोटर वन में, मोटर वन में जो यहाँ पर है वन लगाएंगे। वन में मोटर वन लगेगा। तो ध्यान रहे कि जो येलो वाली है वो सिग्नल वायर है, रेड वाली पॉजिटिव। इसको हम नीचे की तरफ, येलो को नीचे की तरफ करेंगे, ठीक है। पोर्ट वन में लग गया है, यानी कि मोटर वन यहाँ पर लग गए हैं। अब दूसरा मोटर टू यहाँ पर लगेगा। इसी तरीके से चारों मोटर्स को फिक्स करना है। मोटर चारों हो गए हैं, चारों को मैंने सिग्नल पिन नीचे रखा है, बीच का पॉजिटिव, ऊपर का नेगेटिव, ठीक है। और लेफ़्ट आरसी में मैंने रिसीवर का पोर्ट रखा है, ठीक है। तो ये है पावर मॉड्यूल। ऊपर के साइड में फ्लाइट कंट्रोल में पावर मॉड्यूल का पिन जाएगा। ये देखिए आप, यहाँ से मैंने दिखाया है motor one, motor two, motor three and motor four. हमने वायरिंग कंप्लीट कर दी है। नीचे आप देख सकते हो पावर मॉड्यूल, और ये जो है ये जीपीएस है। जीपीएस का पोर्ट जीपीएस में और आई टू सी, जीपीएस के दो पिन आते हैं, एक जीपीएस में लगाना है, दूसरा आई टू सी में। ये स्विच एंड बज़र, एक तो बज़र का स्विच, एक का बज़र पिन, दूसरा का ये, ये आप लगा सकते हो, इससे वाइब्रेशन कम होती है। मोटर्स का फोर मैंने यहाँ पे चिपकाया है और जो आरसी है वो यहाँ पे, बज़र है ये, स्विच वहाँ पे। ये हमारा हो गया है कंप्लीट। तो वायरिंग फुल कंप्लीट है। हम जो मैंने नीचे स्लॉट रखा था वो बैटरी के लिए, अब मैं दिखाऊंगा कि बैटरी आपको कहाँ पे पुट करनी है। ये four thousand five hundred M H की बैटरी है, इसको हम नीचे पुट करेंगे। ध्यान रखिए जो ही हम कनेक्शन दोगे, पॉजिटिव को पॉजिटिव में करोगे और नेगेटिव को नेगेटिव में करोगे।
ये हमारा flight controller, GPS, buzzer and switch चल गया है। आप राइट साइड में देख सकते हो जो रिसीवर है उस वो ब्लिंक कर रहा है क्योंकि ट्रांसमीटर अभी ऑफ है। जो ही मैं ट्रांसमीटर को ब्लेड यहाँ पर जो बेल्ट लगाऊंगा बैटरी के लिए, बैटरी को अच्छी तरीके से हमें बांधना है ताकि ये हवा में ही क्रैश ना हो जाए। आराम से सब चीज़ें करने हैं ताकि बाद में फ़्लाइट में कोई दिक्कत ना हो। टाइम लेके ये सारा कुछ करे। और इसमें हम बैटरी को अच्छी तरीके से अच्छी तरीके से रखेंगे ताकि बाद में दिक्कत ना हो जाएगी।
जो प्रोपेलर्स हैं इनमें एक में राइट लिखा हुआ है, आप देखिए ना,
हम प्रॉपेलर्स को लगाएंगे, जो इसमें लिखा है राइट राइट आर लिखा होगा जिस प्रॉपेलर में, वो क्लॉकवाइज में लगाना है, और जिसमें कुछ भी नहीं लिखा है वो एंटी क्लॉकवाइज में लगाना है। तो यहाँ पर फोकस फोकस फोकस, यहाँ पर देखो आर लिखा है, इसको हम क्लॉकवाइज में लगाएंगे, यानी कि मोटर 3 एंड 4 में लगाएंगे आर वाले, और जिनमें कुछ भी नहीं लिखा है उनमें 1 और 2 में वो लगाएंगे।
ये देखिए इनमें राइट लिखा हुआ है, फोकस, ये देखिए इनमें राइट लिखा हुआ है, that means ये क्लॉकवाइज।
1 और 2 मोटर यहाँ पर है एंटी क्लॉकवाइज। ये हमारा चल गया है। अब रिसीवर का जो थ्रोटल है ये हमारा ऑन हो गया है। बजर को हम एक बार प्रेस करेंगे, स्विच को एक बार प्रेस करेंगे, उसके बाद जो ट्रांसमीटर है ये हमारा ऑन हो गया है। उसके बाद जो ट्रांसमीटर है, ट्रांसमीटर का थ्रोटल है उसको नीचे राइट साइड में करें। मैं कमरे में ही दिखा रहा हूँ, मैं आपको अच्छे से मतलब ग्राउंड में दिखाऊंगा। फ़िलहाल के लिए हम देखेंगे कि ये मतलब चल पा रहा है कि नहीं। प्रोग्रामिंग पार्ट मैंने नहीं दिखाया है, प्रोग्राम पार्ट मैं नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। हमें थ्रोटल को नीचे करना है, फिर राइट साइड की तरफ करना है और यह आराम हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया है। फिर धीरे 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 इसको ऊपर की तरफ उठाना है। मुझे खाली ये चेक करना है कि ये चल रहा है कि नहीं चल रहा है। धीरे ऊपर उठाना है, ये देखो चल रहा है, लेकिन मैं डर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर जगह उतनी नहीं है। ये मत, ओए बाबा, दोबारा से मैं इसको ट्राई करूँगा यहाँ पे ही, मतलब एक ही जगह पे। पहले इसमें जो जीपीएस इसलिए हैं क्योंकि उसमें तीन मोड्स हैं, altitude mode, loiter mode and ये। दोबारा से मैं आराम करूँगा, उठाऊँगा, ऊपर थोड़ा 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 करना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर उतनी जगह नहीं है, आराम से चल रहा है। नीचे से मैं दिखाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में programming and, programming and flight. Till then अल्लाह हाफिज़।